धर्मो न दुसर सत्य समाना, आगम निगम पुराण बखाना, जननी जन्म भूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी। अर्थात
नमस्कार, मैं हूं Praveen Gautam. चुनाव आयोग की कृपा से राम भरोसे चल रहे PM Modi के चुनाव प्रचार में आज PM Modi अचानक कथावाचक के किरदार में आ गए। संस्कृत के बहुत सारे दोहे घर से रट कर आए थे PM Modi या फिर टेलीप्रॉम्प्टर पर लिखे होंगे, लेकिन गंभीर मुद्दा यह है कि PM Modi ने जो बोला वो दिखाता है कि PM Modi ऐसी बातें करते तो हैं लेकिन खुद के जीवन में अमल नहीं करते। जब PM Modi भगवान राम के नाम पर लंबे चौड़े प्रवचन दे रहे थे तो साथ ही झूठ भी फैला रहे थे। PM Modi ने आज जो बोला वो दिखाता है कि शायद इंटरनल मीटिंग में बोला गया होगा कि मोदी जी अब आपको थोड़ा धर्म की राजनीति का डोज बढ़ाना होगा, और वही PM Modi ने आज की रैली में किया। और इंडिया गठबंधन पर, Congress पर मन घड़ंत आरोप लगाते हुए भगवान राम के नाम पर क्या राजनीति की संस्कृत बोलते हुए जरा सुनिए।
हमारे राम कहते हैं, कोमल चित्त दिनहन पर दाया, मन वच क्रम मम भगति अमाया। अर्थात जो दीन दुखियों की पीड़ा को जानता है, महसूस करता है, वही मेरा भक्त है। ऐसे प्रभु राम को Congress आइडिया ऑफ India के खिलाफ मानती है।
तो PM Modi भगवान राम के नाम पर जनता के सामने ऐसे ही झूठ बोलते हैं कि इंडिया गठबंधन वाले भगवान राम के खिलाफ हैं। तरह तरह के दोहे सुनाकर जनता को बोलते हैं कि देखिए भगवान राम तो इतनी अच्छी सीख देते हैं, लेकिन ये आइडिया ऑफ India के नाम पर इंडिया गठबंधन वाले भगवान राम के खिलाफ हो गए हैं।
ये भगवान राम की ही शिक्षा है, धर्मो नो दुसर, धर्मो न दुसर सत्य समाना, आगम निगम पुराण बखाना। अर्थात सत्य से बढ़कर कोई धर्म नहीं है। ऐसे प्रभु राम को Congress आइडिया ऑफ India के खिलाफ मानती है। ये राम ही है, ये राम ही है जो सभी दीन दुखियों को, वंचितों को गले लगाकर अपने पास बैठाते हैं। ऐसे प्रभु राम को Congress आइडिया ऑफ India के खिलाफ मानती है।
अब बताइए भगवान राम के खिलाफ कौन से नेता ने बयान दिया? जीतन राम मांझी के भी बहुत सारे बयान वायरल हुए थे जो कि एनडीए में सहयोगी हैं, जो भगवान राम को कभी काल्पनिक बताया करते थे, आज मोदी जी के साथ खड़े हैं। तो सत्ता के लिए आप ऐसे नेताओं को अपने साथ जोड़ सकते हैं और विपक्षी नेताओं पर तरह-तरह के झूठ बोलकर, झूठे आरोप लगाकर जनता को गुमराह करने की कोशिश की जाती है। कोई भी पार्टी हो वो किसी धर्म के खिलाफ आखिरकार कैसे हो सकती है?
Congress हो, आम आदमी पार्टी हो, समाजवादी पार्टी हो, सब पार्टियों में सब धर्म के मानने वाले लोग हैं। लोगों की आस्था एक अलग मुद्दा है, PM Modi को उसके साथ ऐसे खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। अगर आप वाकई भगवान राम को मानते हैं तो भगवान राम ये भी सीख देते हैं कि हर युद्ध मर्यादा के साथ लड़ा जाना चाहिए, लेकिन आप उन्हीं के नाम पर झूठ फैला रहे हैं कि देखिए फला पार्टी भगवान राम के खिलाफ है।
Congress कहती है राम मंदिर पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी पलट देंगे, राम मंदिर पर ताला लगा देंगे। क्या आपको ये सब मंजूर है क्या?
राम मंदिर का निमंत्रण स्वीकार करना ना करना वो एक अलग मसला है, क्योंकि विपक्षी पार्टियों ने कहा था कि ये मोदी का शो बन गया है, लेकिन जनता के सामने यह कहना कि फला पार्टी भगवान राम के खिलाफ है, ये खुलकर धर्म की राजनीति करना है, विपक्ष को बदनाम करना है, चुनाव आचार संहिता के खिलाफ है, लेकिन चुनाव आयोग चूंकि कोई एक्शन नहीं ले रहा तो शायद हर रैली में PM Modi की हिम्मत बढ़ती जा रही है। जब आप संस्कृत के इतने श्लोक जनता के सामने सुनाते हैं तो फिर उनको अपने जीवन में भी अमल करना चाहिए और मर्यादा के साथ चुनाव लड़ना चाहिए। आप रोजाना नया झूठ बोलते हैं कि आपकी भैंस छीन लेंगे, साइकिल छीन लेंगे, मंगलसूत्र छीन लेंगे, वंदे भारत बंद कर देंगे, राशन बंद कर देंगे, तरह तरह के झूठ विपक्षी नेताओं पर फैलाए जा रहे हैं और उसके बाद PM Modi उसी रैली में विपक्षी नेताओं पर झूठ बोलने का आरोप लगाते हैं।
अपना काम बनता, भाड़ में जाए, भाड़ में जाए।
आप PM Modi के ऐसे बयानों को लेकर क्या सोचते हैं और क्या चुनाव आयोग को इन पर एक्शन नहीं लेना चाहिए? भगवान राम के नाम पर, कभी राम मंदिर बनाने के नाम पर, कभी राम मंदिर के नाम पर डराते हैं कि ताला जड़ देंगे, कभी कहते हैं कि भगवान राम के खिलाफ हैं। इस तरह का बयान सरासर चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन है और हे चुनाव आयोग, अगर अपनी साख की कोई परवाह है तो इस तरह के बयानों पर आपको एक्शन लेना चाहिए। आप PM Modi के ऐसे बयानों और चुनाव आयोग की अनदेखी को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।